इंडिया गटबंदन से जोड़ी हुई एक बड़ी खबर बता देते हैं स्टीट शेरिंग को लेकर लगातार बैठक के की जा रही है और कॉंगर्स और समाजबादी पार्टी के बीच आज जो बैठक हुई वो फिलाल खत्म हो गई है और इस बैठक में क्या कुछ हुआ वो भी जल्दी से आपको बता दो देखे समाजबादी पार्टी के जुनेता है राम गोपाल यादा उनकी तरफ से कहा गया है कि बैठक जो है उसमें काफी कुछ तै हुआ लेकिन अभी आने वाले समय में और भी चीजे तै होंगी उन्होंने एक बड़ी बाती कहिए कि आधा रास्ता साफ हो गया है आधा रास्ता तै हो गया है सुने ज़रा क्या कहा है तो आधा रास्ता तै हो गया है इस बात के माई ने किया क्या कुछ और जनकरीश मीटिंग को लेकर हमारे पास है सीदे रुख करेंगे हमारे सहयोगी दीपक रावत हमारे साथ जोड़ गया है दीपक जल्दी से जानकारी दीजिए क्या हुआ आज बैठक में आधा रास्ता तै मतलब क्या इसका जी शरीन देखिए दूसरी बैठक थी समाजवादी पार्टी के साथ कॉंग्रेस की जब सीटों पर बटवारे को लेकर चर्चा हुई है दो घंटा बैठक चलिए चार बजे शुरूवी थी च्छे बजे खत्म हुई है लेकिन सीधे तोर पर दोनों पार्टी के नेता जब बयान देने सामने आए तो राम गुबाल यादव ने सबसे पहले यह कहा कि आधा रास्ता लगबक ताय हो चुका और बहतर तरीके से तैह हुआ है यानि कि आदी सीटों पर चर्चा हो गई है आदी सीटों पर चर्चा होना बागी है लेकिन जब बीएसपी सुपरीमों मायवती को साथ लानी की बात पर उनसे सवाल पूछा गया तो उन्होंने सीधे तौर पर कहा कि आप उनसे पूछिए हम यहां पर कॉंग्रेस से बात करन अगर मायवती आना चाहें तो आ सकती हमका स्वागत ये कॉंग्रिस पहले भी कर चुकी है तीसरी इंपॉर्टेंट बात जो सल्मान कुर्ची से पूची गई कि अगर कई मामला फस्ता है तो अखले शादव से भी क्या बैठक कर बाचीत की जाएगी जैसे ही घड़ी का काटा दो बहर ढाई पे आए बबीता जी का दिल सास बहु साजिश के लिए मचल जाए और ये हैं इनकी बहु पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरिट शो फ्री टाइम पे आउन इनकी तरह आप भी देगे अपना फेवरिट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव आप अपने स्मार्ट टीवी पर एबीपी नियूज आपको रखे आगे